नमस्कार दोस्तों तो अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो आज हम बनाएँगे gobhi ke kofta. तो gobhi ke kofta किस तरह बनाते हैं, कितना लोग बनाते हैं तो कोफ्ते टूट जाते हैं ग्रेवी में। तो चलिए आज हम आप लोग को परफेक्ट तरीके से gobhi ke kofte बना के दिखाते हैं। देखिए कितने लजीज हुए हैं, कितना अच्छा इसका ग्रेवी भी हुआ है, नहीं कोफ्ते मेरे टूटे हैं, कितने परफेक्ट हुए हैं। तो इस तरह से आप लोग कोफ्ता बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये कोफ्ता का रेसिपी आप लोग के साथ हम सोचे शेयर करते हैं, जैसे आसानी से बन जाए। देखिए कितना परफेक्ट तरीके से बना है, थोड़ा सा टूटा भी नहीं है, कितना अच्छा कलर आया है। तो gobhi ke kofte बनाने के लिए हम ले लिए हैं एक छोटा साइज का फूल। नमस्कार दोस्तों, तो अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो आज हम बनाएंगे gobhi ke kofta. तो gobhi ke kofta किस तरह बनाते हैं, कितना लोग बनाते हैं तो कोफ्ते टूट जाते हैं ग्रेवी में। तो चलिए आज हम आप लोग को परफेक्ट तरीके से gobhi ke kofte बना के दिखाते हैं। देखिए कितने लजीज हुए हैं, कितना अच्छा इसका ग्रेवी भी हुआ है, नहीं कोफ्ते मेरे टूटे हैं, कितने परफेक्ट हुए हैं। तो इस तरह से आप लोग कोफ्ता बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये कोफ्ता का रेसिपी आप लोग के साथ हम सोचे शेयर करते हैं, जैसे आसानी से बन जाए। देखिए कितना परफेक्ट तरीके से बना है, थोड़ा सा टूटा भी नहीं है, कितना अच्छा कलर आया है। तो gobhi ke kofte बनाने के लिए हम ले लिए हैं एक छोटा साइज का फूल गोभी। इसको तोड़ लिए हैं हम। हम इसे बिना कद्दूकस किए हुए बनाएंगे। पॉट में मिक्सी के हम लेंगे जीरा, एक चम्मच लहसुन ले लेंगे, कुछ खारे गरम मसाला ले लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक प्याज काट कर बड़ा साइज का, और सभी का हम पेस्ट बना लेंगे। अदरक का टुकड़ा डालेंगे दो, और सभी का हम अच्छा से पेस्ट बना लेंगे। सभी को डाल करके अच्छा सा हम फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए फाइन पेस्ट बना लिए हैं। अब एक बर्तन में हम इसको निकाल लेंगे, कटोरी में पेस्ट को इसको निकाल लेते हैं और दो चम्मच हम इसी में रहने देंगे। इसमें हम गोभी को ग्राइंड करेंगे। गोभी को हम ग्राइंड करके कोफ्ते बनाएंगे। तो चलिए सारे गोभी को हम इसमें डाल लेते हैं, गोभी के टुकड़े को। तो गोभी को हम डाल लिए और ग्राइंड करके आप लोग को हम दिखाते हैं। तो देखिए हम गोभी को ग्राइंड करके एक बॉल में निकाल लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे सबसे पहले मिर्चा पाउडर, उसके बाद हम इसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर वन पिंच। उसके बाद हम डालेंगे गरम मसाला इसमें एक चम्मच। अब हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर एक चम्मच और इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर एक चम्मच और हम डालेंगे चार चम्मच के अकॉर्डिंग बेसन। सभी को मिक्स कर लेना है। ज़्यादा दबा करके मिक्स नहीं करना है, नहीं तो गोभी पानी छोड़ देते हैं। हल्के हाथों से इसको मिक्स करना है। हम स्वाद के अकॉर्डिंग नमक भी डालेंगे इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करना है। बस दबाना नहीं है ज़्यादा, बस मिक्स कर लेना है इसका हल्का हाथों से। इसको हम मिक्स कर लिए। देखिए गोभी में पानी होता है तो अच्छे से इसको करना है, ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो पानी इसमें से निकलने लगता है। तो देखिए हम इसका मिश्रण तैयार कर लिए हैं। अब आप जिस शेप में कोफ्ता बनाना चाहते हैं उस शेप में बना सकते हैं। हम चूल्हे पे चढ़ाए हैं कढ़ाई कढ़ाई में डाले हैं सरसों का तेल। सरसों का तेल उधर गर्म हो रहा है, तब तक हम इधर कोफ्ते का शेप बना लेते हैं। कोफ्ते को हम राउंड करके बीच से दबा देंगे, पेड़ा की तरह हो जाएगा। तो इस शेप में हम बनाएँगे कोफ्ते का। तो चलिए एक एक करके हम ऐसे ही बना करके तेल में डालते हैं। तो देखिए हम एक एक बनाते जाएँगे और तेल में डालते जाएँगे। तो हम सभी को बना करके तेल में डाल लिए हैं और दोनों साइड से हम इनको पका लेंगे गोल्डन ब्राउन। कोफ्ते को दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। देखिए एक तरफ से कितना खिला खिला कलर आया है, एकदम गोल्डन ब्राउन हो गया। दूसरे साइड से भी हम ऐसे ही पका लेंगे। बहुत आसानी से ये gobhi ke kofte बन जाते हैं, तो आप लोग बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। दोनों साइड से मेरे कोफ्ते हो गए हैं। देखिए कितना परफेक्ट कलर आया है इसका। तो हम इनको निकाल लेते हैं एक बर्तन में। कोफ्ते हो गए, इनको हम निकाल लिए। अब तेल ज़्यादा है कढ़ाई में से तो तेल हम थोड़ा सा निकाल लेंगे। तो तेल हम निकाल लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा और दो दालचीनी। दो दालचीनी का टुकड़ा डाल लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच जीरा। जीरा और दालचीनी चटकने लगेगा तो हम डालेंगे इसमें प्याज का पेस्ट जो हम बना के रखे हैं।
प्याज, अदरक, खड़ा गरम मसाला, लहसुन का पेस्ट है ये, इसको हम डाल के थोड़ी देर फ्राई करेंगे। तो ये थोड़ी देर फ्राई हो जाने के बाद हम इसमें मसाले का पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच, मिर्ची पाउडर एक चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे काली मिर्च वन पिंच, कश्मीरी मिर्च वन पिंच कलर के लिए। अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर और सभी को मिक्स कर लेंगे। सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए मसाले कितने अच्छे फ्राई हो रहे हैं। मसाला आप जितना अच्छा फ्राई कीजिएगा कोफ्ते का टेस्ट उतना ही उभर कर आता है। तो देखिए मसाला से तेल निकलने लगा है, मसाला मेरा पकने लगा है। तो मसाले को अच्छे से फ्राई करना है। तो देखिए कितना परफेक्ट तरीके से पके हैं मसाले। थोड़ी देर और हम मसाले को पकाएंगे जिससे हलवा की तरह हो जाए। तो मसाले मेरे हो गए हैं। हम इसमें ग्रेवी के अकॉर्डिंग पानी ऐड करेंगे। आप लोग को जितना ग्रेवी चाहिए उतना ऐड कर सकते हैं पानी। तो हम ग्रेवी के अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कर लिए हैं। अब इसको ढक के थोड़ी देर हम पकाएंगे जिससे ग्रेवी में उबाल आ जाए। तो ग्रेवी को हम ढक दिए हैं, ग्रेवी में उबाल आ गया है। अब सारे कोफ्ते को एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। कोफ्ते को एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। देखिए एक एक करके हम डालते जाएंगे साइड साइड से सारे कोफ्ते को और चला देंगे इसको हम। और चलाने के बाद हम ढक के दो मिनट और पकाएंगे, ज़्यादा नहीं। तो दो मिनट हम इनको ढक के पका लेते हैं। इनको ढक देते हैं हम कोफ्ते को। तो देखिए ढक के हम पका लिए हैं। कोफ्ता बन के मेरा तैयार है। कितना परफेक्ट तरीके से कोफ्ते बने हैं। इस तरह से आप लोग बना के ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इनको हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं कोफ्ते को। देखिए पास से दिखा देते हैं, कोफ्ता ज़रा सा भी नहीं टूटा है गोभी का।
तो इनको हम एक सर्विंग बाउल में निकाल लिए हैं। अब इन्हों, अब इनको हम सर्व कर देते हैं एक प्लेट में। चलिए इनको सर्व कर देते हैं एक प्लेट में। तो एक एक करके हम देखिए कोफ्ता निकाल रहे हैं, कितना परफेक्ट हुआ है कोफ्ता। देखिए एक भी कोफ्ता मेरा टूटा हुआ नहीं है, एकदम परफेक्ट हुआ है। ग्रेवी भी एकदम गाढ़ा हुआ है। तो आप लोग ऐसे गोभी का कोफ्ता बनाइएगा और कमेंट बताइएगा कैसा लगा आपको मेरा गोभी का कोफ्ता। अगर आप लोग को मेरे फूल gobhi ke kofte की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें। थैंक यू दोस्तों।